RD SHARMA SOLUTION है ये, CLASS 12 है, Chapter 11, Differentiation Exercise है 11.2। यहाँ पर है y बराबर ये expression dy by dx आपको बताना है कि ये साइन इनवर्स x है। अब इसमें साइन इनवर्स x का भी आपको पता है, और क्योंकि यहाँ दो टर्म है तो यहाँ तो हम प्रोडक्ट रूल लगा देंगे, इसका डायरेक्ट हो जाएगा। लेकिन ये ध्यान रखना है कि साइन इनवर्स x लेके आना है। वो कैसे होगा? अगर हम इसका dy by D x करें तो x साइन इनवर्स x का पहले मैं कर रहा हूं, ये जो होगा आपका किस किस तरीके से होगा, प्रोडक्ट रूल से। तो x साइन इनवर्स x का पहले कर लेते हैं, ये होगा x, फिर d by d x of sine inverse x, फिर साइन इनवर्स x और d by d x of x। तो साइन इनवर्स x का क्या होता है, one by under root one minus x square, है ना, और प्लस ये साइन इनवर्स x ही रहेगा, d by d x x का वन रहेगा। अब इसका कर लेते हैं, इसके साथ जोड़ देते हैं। देख ध्यान दीजिएगा कि कोई भी रूट होगा तो वह हमेशा one by twice of under root जो भी कंटेंट है इसमें वन माइनस एक्स स्क्वायर ही हो जाएगा। अब वन माइनस एक्स स्क्वायर का आप करेंगे तो इसका तो जीरो होगा, इसका टू एक्स होगा, माइनस टू एक्स यानी कि, तो इसको मैं माइनस कर देता हूँ। यहाँ पर टू एक्स की जगह ये टू कट जाएगा, जैसे टू एक्स आएगा ना माइनस टू एक्स, तो माइनस तो यहाँ लिख दिया मैंने, टू और टू कैंसिल कर दिया, तो यानी केवल x minus x by under root x under root one minus x square आएगा। लेकिन आप देखिए ये वाला टर्म और ये वाला टर्म एग्जैक्टली सेम है, इनको कैंसिल कर दीजिए, केवल साइन इनवर्स एक्स आ गया, d y by d x आपका साइन इनवर्स एक्स आएगा। लिखना आपको ऐसे है, जहां आप प्रोडक्ट रूल लगाएंगे वहां प्रोडक्ट रूल भी लिखेंगे, ऐसे करके ना आप प्रोडक्ट रूल प्रॉपर अक्षरों में शब्दों में लिखेंगे। Y बराबर है under root x square plus a square, आपको प्रूव करना है कि ये एक्सप्रेशन वैलिड होगा। तो इसके लिए जो लोग, क्योंकि ये भी उतना मतलब हैवी क्वेश्चन नहीं है, तो आप आराम से देख के आगे बढ़ सकते हैं, या अगर करना चाहें तो मैं बता देता हूँ। इसमें क्या करेंगे हम कि ये y बराबर under root x square plus a square है। तो शुरुआती दौर में हम क्या करते थे, dy by D x करते थे, उसका d, इसका d by D x इसका करते थे। तो इससे थोड़ा आसान तरीका ये है कि ये x square plus a square का पावर अगर हम दोनों जगह स्क्वायर कर दें तो रूट हट जाएगा। इसका अगर स्क्वायर करें तो रूट हट जाएगा, यानी कि वाई स्क्वायर बराबर हो गया आपका x square plus a square. अब इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, जैसे ये टू वाई और वाई का d y by d x, एक्स स्क्वायर का हो गया two x, a square constant है, है ना, तो आपका ये टू से टू कट जाएगा, इसको इधर ले आइए, d y by d x, y अपना है ही, इसको यहाँ ले आइए, माइनस एक्स बराबर जीरो, ऐसे हो जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में है y बराबर e की पावर x प्लस e की power minus x, d y by d x आपको ये बताना है। तो कैसे होगा जी, अपने आप ट्राई करें, और अगर थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है कहीं तो मैं बताता हूँ कैसे करते हैं इसको। ये आपका y बराबर e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x है। अब dy by D x करेंगे तो क्या बनेगा जी, e की पावर x का e की पावर x होता है, फिर x का वन हो जाएगा। यहाँ e की पावर माइनस एक्स का e की पावर माइनस एक्स होगा, लेकिन माइनस एक्स का माइनस वन होगा, तो माइनस हो गया ये, है ना। अब इसको केवल इस फॉर्म में करना है आपको। देखिए अगर मैं इसको ऐसे लिखता हूं, एक फॉर्मूला लगाएंगे इसमें, ए, ए माइनस बी का whole square, a plus B का whole square minus a minus B का होल स्क्वायर, ये फोर ए बी होता है, ये हम जानते हैं, करके दिखा देता हूं। A square plus B square plus two A B minus a square plus B square minus two A B, खोल देते हैं इसको, a square plus B square plus two a B और minus a square minus a B square plus two a B, ये इससे गया, ये इससे गया, two a b two a b four a b बन गया, है ना। तो आपको चाहिए e की पावर x माइनस e की पावर x, मतलब ये सब्ट्रैक्शन वाला चाहिए, तो इसको इधर ले आइए, इसको इधर कर दीजिए, और फिर ये स्क्वायर है तो अंडर रूट कर दीजिए। इसका मतलब a माइनस बी आपका जो बनेगा वो फाइनल बनेगा आपका a प्लस बी का whole square minus four a b, ये तो बनेगा। तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, ये a है, ये b है आपका, a माइनस बी कैसे बनेगा, under root a plus B का होल स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर, यानी e की पावर x प्लस e की पावर माइनस एक्स का होल स्क्वायर और minus four into a into b, a into b क्या आएगा, e की पावर x इंटू ई की पावर माइनस एक्स, और ये क्या होगा, x plus x minus x, power जुड़ जाएंगे, x माइनस एक्स, तो e की पावर जीरो हो गया ये, तो ये वन हो गया, तो माइनस फोर ही बचेगा। लेकिन ये चीज क्या हुई जी, शुरुआत में ये y था, ये क्या हो गया, y स्क्वायर माइनस फोर, और ये कहां से शुरू हुआ था, यहां से शुरू हुआ था, d y by d x, ऐसे आ जाएगा ये। Y बराबर है आपका under root a square minus x square, prove करना है ये संख्या या ये एक्सप्रेशन, तो इसमें भी आप अपने आप ट्राई कर सकते हैं, इसमें भी बहुत आसान सा है ये। सीधा d y by d x करते हैं, लेकिन इसमें एक काम करेंगे, अगर हम डायरेक्ट करेंगे तो एक क्वेश्चन जो हमने पहले किया था, अगर हम इसका डी बाई डी एक्स करने लगे तो हमें one by twice under root ये सब चीज़ मिलेगी। तो बेटर ये रहेगा कि हम ये जो y है इसको स्क्वायर कर दें और इसको भी स्क्वायर कर दें, तो क्या बनेगा, वाई स्क्वायर बनेगा a square minus x square. अब d y by d x करिए तो डी बाई डी एक्स पहले तो ये वाई स्क्वायर की तरह चलेगा, टू वाई बनेगा, फिर वाई का भी होगा d y by d x, वैसे हो जाएगा ये ए स्क्वायर का तो जीरो हो जाएगा और इसका माइनस टू एक्स होगा। टू टू काट दीजिए, एक्स को यहाँ ले आइए, y d y by d x plus x बराबर जीरो, ये चीज़ आ गई जी आपकी। लिखना ऐसा है, ये सारे जो कंटेंट मैं आपको दिखाता हूँ वो लिखने के लिए कि वो लिखना ऐसा है, दर्ज ऐसे करना है। अगर x इंटू वाई बराबर फोर है तो आपको ये प्रूव करना है, तो इसका भी तरीका देख लीजिए। इसमें क्या करेंगे, एक्स वाई को हम डिफ्रेंशिएट करने लगे तो हम यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगाएंगे और बराबर फोर यानी कि जीरो हो जाएगा, लेकिन हमको लाना ये है। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक्स वाई बराबर जो फोर है इसको हम देखेंगे कैसे, वाई बराबर फोर बाय एक्स। ये क्यों किया, क्योंकि हमको d y by d x चाहिए और d y by d x यहां से मिलेगा, ऐसे तो मिलेगा। तो d y by d x करेंगे तो इसका क्या होगा, ये फोर बाय एक्स है। अब फोर बाय एक्स को आप करने लगे तो आप इसको यू मान सकते हैं, इसको वी मान सकते हैं, आप इसमें लगा सकते हैं अपना क्वोशेंट रूल, लेकिन वो तरीका ठीक नहीं है, ये तो कांस्टेंट है, इसका तो कुछ होना ही नहीं है। तो फोर ये है तो four into one by x लिख सकते हैं इसको, एक्स ऊपर जाएगा तो एक्स की पावर माइनस वन हो गया ये। अब केवल आपको एक्स की पावर माइनस वन का Differentiation करना है, तो एक्स की पावर माइनस वन का क्या होगा, माइनस वन, एक्स की power minus one minus one, तो ये बन गया आपका फोर माइनस वन, ये एक्स की पावर माइनस टू बनेगा, नीचे ले जा रहा हूं तो ये आपका एक्स स्क्वायर हो गया। यानी फाइनल आपको जो बना minus four by x square बना। तो ये तो आया नहीं जी अभी, ये तो उत्तर आया नहीं d y by d x, तो कुछ तिकड़ा और लगानी पड़ेगी आपको। तो अभी आप मैंने आपको क्या बताया था, एक्स वाई बराबर फोर है, इसको हमने कैसे माना था, वाई बराबर एक्स फोर बाय एक्स, लेकिन एक्स निकालना चाहे तो क्या होगा, इससे एक्स होगा आपका फोर बाय वाई, वो यहां रख दीजिए, माइनस फोर, एक्स स्क्वायर की जगह आप क्या लिखेंगे, four square by y square, y square ऊपर चला जाएगा, एक फोर से फोर काट दीजिए, फाइनल आपका क्या बनता है minus y square by four, ये d y by d x है। इसको इधर ले आइए आप, तो क्या बना four d y by d x बराबर माइनस वाई स्क्वायर, अभी भी नहीं आ रहा आपका, तो इस माइनस वाई स्क्वायर को लिखने के लिए ये फोर थ्री चाहिए ना हमें, तो फोर तो दिख रहा है, तो इस वन को माइनस वन को हम कर सकते हैं थ्री माइनस फोर कितना होता है, माइनस वन होता है। तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं इसको three minus four into y square, यानी कि three y square minus four y square. यहाँ तक ठीक है, तो यहाँ तक तो हम आ गए। इस फोर वाई स्क्वायर को हम ले जाते हैं इधर, यह है four d y by d x plus four y square बराबर थ्री वाई स्क्वायर। अब इससे फोर कॉमन ले लीजिए आप, तो हम कहाँ तक पहुंच गए, फोर यहां तक हम ले आए, d y by d x plus y square बराबर थ्री वाई स्क्वायर। अभी भी नहीं आया, दोनों साइड को आप एक्स से डिवाइड कर दीजिए, इससे क्या फायदा होगा, ये एक्स वाई बराबर फोर था तो फोर बाई एक्स क्या बन रहा है यहां से वाई, तो इसकी जगह वाई लिख दीजिए, three y square by x. X को यहां ले आइए और वाई को यहां ले आइए, तो कर सकते हैं आप। तो जगह x d y by d x plus y square बराबर three y square by y, एक इससे कैंसिल हो जाएगा, तो ये फाइनल बन गया। ये आपका थ्री वाई है, ये एक्स है, ये एक्स है, थ्री वाई है और d y by d x plus y square, ये बन गया। देख लीजिए कैसे हुआ है। ये फाइनल जो डिवाइड बाय एक्स के बाद जो है वो यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर है थोड़ा इसमें एफर्ट है इस क्वेश्चन में, तो एफर्ट इस तरीके का है कि अलजेब्रा ज़्यादा है इसमें और ट्रिग्नोमेट्री भी इन्वॉल्व है। तो इसको कर लेते हैं। फाइनल आपको under root a square minus x square लाना है, डी बाई डी एक्स इसका करना है। तो यहाँ पर एक एक करके हम करेंगे, पहले इसका Differentiation करेंगे फिर इसका Differentiation करेंगे। तो पहले वाले का Differentiation मैं आपको बता रहा हूँ। पहले वाले का Differentiation क्या होगा जी, हम इसको करेंगे आपके, क्योंकि इन दोनों को ही हमको प्रोडक्ट रूल से करना पड़ेगा। तो ये ए मान लीजिए, ये बी मान लीजिए आप, ए का कर रहा हूं मैं, तो ये बनेगा, इसमें हाफ तो बाहर ले लीजिए, हाफ को बाद में डील करेंगे। तो पहले बनेगा x और d बाई डी एक्स इसका under root a square minus x square का, और plus under root a square minus x square ऐसे ही आ जाएगा, और d by d x बनेगा एक्स का, तो d by d x x का वन ही होता है तो मैं नहीं लिख रहा हूँ, वन बाई टू ये होगा एक्स। खैर जो भी रूट होता है वो तो one by twice of under root a square minus x square आता है, ये तो आपको पता ही है। A square minus x square का Differentiation करेंगे ये जीरो हो जाएगा, ये माइनस टू एक्स बनेगा। तो माइनस टू एक्स में माइनस टू नहीं लिख रहा हूँ मैं, इससे काट दे रहा हूँ, माइनस टू एक्स, तो ये एक्स स्क्वायर हो गया है ना। माइनस टू एक्स में टू टू काट दिया मैंने, माइनस लाया और इसके साथ एक्स कंबाइन कर दिया, plus under root a square minus x square.
ज़रा इसको रिजॉल्व कर लें पहले। इसको रिजॉल्व कैसे करेंगे, इसका फाइनल ले आते हैं। तो एलसीएम मैंने बताया था आपको, ऐसे करना है, ऐसे करना है, मतलब इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, यहाँ लिख देता हूँ, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, ये दोनों रूट रूट मल्टीप्लाई होंगे तो a square minus x square ही आएगा, और नीचे आपका under root a square minus x square, ये क्या बना, a square minus two x square divided by under root a square minus x square, और वन बाई टू तो खैर है ही आपका। ऑलराइट, ये ए आया है जी, अभी इसका Differentiation अब कर रहा हूं मैं, तो इसका Differentiation कर लेते हैं ये वाले का। तो इसमें भी ए स्क्वायर बाई टू, तो इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, ए स्क्वायर बाई टू ऐसे भी कांस्टेंट है, तो इसमें प्रोडक्ट रूल लगाने की जरूरत नहीं है। Differentiation a square by two मैं बाद में लिखता हूँ, पहले sine inverse x by a का कर देता हूँ। Sine inverse x by a का क्या होगा, differentiation of sine inverse x by a, इसका कर रहा हूँ मैं अभी। तो one by under root one minus x square by a square जो भी होगा उसका वन माइनस स्क्वायर हो जाता है। अब एक्स बाय ए का Differentiation करेंगे, एक्स बाय का Differentiation करेंगे तो वन बाय ए तो बाहर आ जाएगा, डी बाई डी एक्स केवल एक्स का होगा वो वन वन होता है, तो केवल वन बाय ए बाहर आएगा। वन बाय ए बाहर जब आएगा तो ऑलरेडी आपका ए स्क्वायर बाय टू तो है ही, तो एक ए से काट दीजिए, ए बाई टू बचेगा। तो फाइनली हमारे पास क्या आएगा यहाँ पर, ए बाई टू, बाहर केवल ए बाई टू आया। अब इसको देख लेते हैं, ये क्या बनेगा आपका, ये बनेगा a square minus x square by a square under root one. अब इसको ऊपर ले जा रहा हूं मैं, तो ये ऊपर ले जाएंगे तो बनेगा a under root a square ऊपर जाएगा तो ए ही रहेगा, और ए बाई टू बाहर है ही, नीचे आपका under root a square minus x square. ठीक है जी, तो ये ए स्क्वायर फाइनल क्या आया, a square by twice under root a square minus x square. अब इसके साथ कंबाइन कर देते हैं, तो इसके साथ ये ए का सोल्यूशन है, ये बी का सोल्यूशन है। अब ए और बी में देखिए वन बाई टू दोनों में कॉमन है, है ना, तो वन बाई टू तो पहले मैं बाहर ले लेता हूँ, यहाँ भी वन बाई टू बाहर आया था, यहाँ भी वन बाई टू बाहर आया है, तो वन बाई टू को बाद में डील करेंगे, ये ध्यान रखिएगा बस। अब मैं इनको सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, a square minus two x square by under root a square minus, नहीं ये वाला लिख रहे हैं, a square minus x square, और ये माइनस, इसको माइनस कर रहे हैं क्योंकि यहाँ प्लस है, यहाँ पे सॉरी प्लस, ये प्लस है, तो a square by under root a square minus x square. तो इन दोनों को जोड़ देंगे, जब जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, under root a square minus x square तो यहाँ आ जाएगा, ये बनेगा a square plus a square two a square, और ये माइनस टू एक्स स्क्वायर। इससे टू कॉमन ले लीजिए, क्यों कॉमन लिया आपको पता है ना, ये हाफ मैंने कहा था ये हमारा है ही ऑलरेडी, तो ये टू टू इससे कैंसिल हो जाएगा। फाइनल क्या आएगा, a square minus x square by under root a square minus x square. ऊपर नीचे आप इसको a square minus x square से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो क्या बनेगा? A square minus x square into under root a square minus x square, और ये रूट और रूट कैंसिल हो जाएगा, a square minus x square आएगा, ये दोनों कैंसिल हो गए, केवल ये बचेगा under root a square minus x square. ये आपका फाइनल आंसर आएगा। चलिए साहब, थोड़ा लंबी एक्सरसाइज थी ये, लेकिन अल्टीमेटली हमने इसको कर लिया है। बहुत शुक्रिया।